हेलो दोस्तों नमस्ते। इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान एस आई भर्ती दो हज़ार इक्कीस के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट आ रहे थे कि सर अब जो रणनीति हमको क्या रखनी है, तो पूरी कंप्लीट मैं आपको यहाँ पर डिटेल के साथ मैं जानकारी देने वाला हूँ। और साथियों मैं आपको बताना चाहता हूँ जो पिछली वैकेंसी थी उसको मैंने कम समय के अंदर उस पेपर को बहुत ही अच्छे नंबरों के साथ में पास किया था, तो मेरा सारा अनुभव भी आपको बताने वाला हूँ। और दोस्तों इस चैनल पर आपके लिए रोज़ाना लाइव टेस्ट चलाया जाता है जिसमें पूरा कंप्लीट जो जी के और जी एस का पेपर है वो करवाया जाता है। तो आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, उसकी पी डी एफ भी आपको उपलब्ध कराई जाती है। तो क्लास के लिए टेलीग्राम चैनल अवश्य ज्वाइन करना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में उसका मिल जाएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो कौन कौन से बिंदु यहाँ पर रहने वाले हैं दोस्तों, पिछली बार जो टॉपर था उसका स्कोर क्या रहा था, क्योंकि दोस्तों उसके अकॉर्डिंग आपको पता चल जाएगा कि कितने मार्क्स इस बार लेकर आना है। सिलेक्शन लेने के लिए कितने नंबर आपको चाहिए दोस्तों, इस बार अच्छे नंबर लाने की क्या रणनीति होनी चाहिए। अब दोस्तों जो आपके पास में कम समय बचा है उसमें कहाँ से आपको पढ़ना है और किस प्रकार की पाठ्य सामग्री आपको पढ़ना आवश्यक है, क्योंकि दोस्तों अगर सही रणनीति नहीं होगी तो अपन अच्छे नंबर नहीं लेकर आ सकते हैं। तो पूरी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ में बताऊंगा दोस्तों कि कितना समय पढ़ना है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं सर मैं दस घंटे पढ़ूँ, पंद्रह घंटे पढ़ूँ, कुछ स्टूडेंट जॉब भी कर रहे हैं तो वो किस प्रकार से पढ़ सकते हैं, उसका सटीक टाइम टेबल मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। चलिए दोस्तों तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ जो एस आई भर्ती दो हज़ार अठारह हुई थी दोस्तों, यानी भर्ती थी दो हज़ार सोलह की, उसका एग्जाम हुआ था अक्टूबर दो हज़ार अठारह के अंदर। तो उसमें जो टॉपर था उसके कितने नंबर आए थे, तो यहाँ पर दोनों पेपर के देख लीजिएगा। एक सौ तिरासी नंबर उसके हिंदी में आए थे दोस्तों दो सौ में से, ठीक है। और जी के और जी एस में आप देख सकते हो दोस्तों मात्र एक सौ चौवालीस नंबर आए थे दो सौ में से। और इंटरव्यू में आप देख सकते हो पचास में से उसके उनतीस मार्क्स आए थे। यानी दोस्तों कुल मिला के उसके जो स्कोर था तीन सौ छप्पन नंबर था, उसने फर्स्ट रैंक यहाँ पर हासिल कर ली थी। कुछ लोग कह रहे थे दोस्तों कि बहुत ज़्यादा नंबर चाहिए, नहीं दोस्तों साढ़े चार सौ में से तीन सौ छप्पन नंबर इंटरव्यू के मिलाकर उसमें आ गए थे। अब दोस्तों आपको इतने नंबर लाने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। मैं ये नहीं कहता हूँ कि दोस्तों आप इतने नंबर ही लेकर आइए, अगर आप में कैपेसिटी है और आप अच्छी तैयारी करें तो ला सकते हो, लेकिन मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि हर स्टूडेंट को इतने नंबर लाना है तब आपका सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन लेने के लिए दोस्तों इतने नंबर की आपको आवश्यकता नहीं रहेगी, ठीक है। तो किस प्रकार से दोस्तों जानकारी देखिएगा आगे। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, एस आई भर्ती दो हज़ार सोलह की जो यहाँ पर कट ऑफ रही थी रिटन एग्जाम की, वो भी आप देख लीजिएगा। जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ रही थी मात्र दो सौ एक नंबर रही थी, और इसी प्रकार से जो जनरल टी एस पी क्षेत्र है उसकी भी इतनी रही थी। बाकी एस सी की देख सकते हो एक सौ इकसठ, एस टी की एक सौ चौंसठ, एस टी टी एस पी की एक सौ पचपन, ओ बी सी की दो सौ एक और एम बी सी की दो सौ एक दोस्तों। यानी दोस्तों ओ बी सी, एम बी सी और जनरल की सेम ही कट ऑफ रही थी। तो इन कैटेगरी से जो विद्यार्थी बिलोंग कर रहे हैं उनकी कट ऑफ में इस बार भी ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलेगा, हालांकि ई डब्ल्यू एस की कम रह सकती है। और यहाँ पर देखिएगा दोस्तों जो फीमेल कैंडिडेट है, फीमेल जितनी भी थे दोस्तों सबको पास कर लिया गया था, यानी दोस्तों और एक्स सर्विसमैन जितने भी थे दोस्तों भूतपूर्व सैनिक उनको भी यहाँ पर पास कर लिया गया था। अब दोस्तों आगे आप देखिएगा यहाँ पर कि इस बार जो है सिलेक्शन लेने के लिए कितने नंबर आपको चाहिए। तो यहाँ पर मैं दोस्तों जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, जनरल कैटेगरी की, तो बाकी कैटेगरी जो है इसे पाँच सात नंबर या आठ दस नंबर कम कर सकती है, यानी जो फीमेल उम्मीदवार है वो भी दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों जनरल की बात करें तो दो सौ अस्सी नंबर दोनों पेपर में मिलाकर अगर आपके आ जाते हैं दोस्तों तो आपका सिलेक्शन दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों इसमें अभी तक जो है इंटरव्यू के नंबर भी ऐड होंगे आगे, तो आप मान सकते हो दोस्तों इंटरव्यू में आपके पच्चीस भी आ सकते हैं, पैंतीस भी आ सकते हैं। जरूरी नहीं है कि टॉपर के उनतीस आए तो आपके भी दोस्तों उनतीस से कम आएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो इंटरव्यू आपके जो है विवेक है उस पर आधारित है दोस्तों, ठीक है। तो दो सौ अस्सी नंबर, अब आप दोस्तों चाहे तो एक सौ तीस नंबर आप जी के जी एस में लेकर आ सकते हो, एक सौ पचास नंबर आप हिंदी में लेकर आ सकते हो। मैं ये नहीं कहूँगा कि दोस्तों आपको ज़्यादा नंबर किस में लेकर आना है, मैं तो ये कहूँगा दोस्तों कि आप दोनों के मिलाकर दो सौ अस्सी नंबर लेकर आ सकते हो। तो आप दोनों ही जो सब्जेक्ट है उनको अच्छा जो है समय दीजिएगा दोस्तों। ज़रूरी नहीं है, पिछली बार कई जो सिलेक्ट हुए थे उम्मीदवार वो दोस्तों जीके के अंदर अच्छा नंबर लेकर आए थे, हिंदी में कम लेकर आए थे, फिर भी उनका सिलेक्शन हो गया था। कई उम्मीदवार ऐसे थे जिनके हिंदी में अच्छे थे, जीके में कम थे। तो इस ये कोई भी यहाँ पर मैटर नहीं करता है कि आपको हिंदी में अच्छे नंबर लेकर आना होगा तभी आपका सिलेक्शन होगा, या जीके में अच्छे नंबर लेकर आना होगा तभी सिलेक्शन होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि जो इस बार दो हज़ार इक्कीस की रिटन एग्जाम प्लस फिजिकल, क्योंकि दोस्तों फिजिकल होता है सौ नंबर का। पिछली बार का जो दोस्तों क्या यहाँ पर टारगेट रहा था, क्या एक यहाँ पर रणनीति रही थी और कैसे जो है उम्मीदवार को सिलेक्ट किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा जो फिजिकल की और रिटन एग्जाम की कट ऑफ है वो यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। यानी अगर दोस्तों तीन सौ से तीन सौ बीस नंबर अगर आपके बन जाते हैं फिजिकल और रिटन एग्जाम में, यानी दोस्तों जो चार सौ का तो पेपर होगा आपका और सौ नंबर आपके फिजिकल, यानी पाँच सौ में से अगर तीन सौ बीस नंबर तक आपके नंबर आ जाते हैं जो मेल कैंडिडेट है जनरल का और फीमेल है उनके दो सौ पैंतालीस से दो सौ इकसठ, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों पिछली बार जो फिजिकल और रिटन एग्जाम की कट ऑफ गई थी वो तीन सौ सात नंबर पर गई थी दोस्तों, क्योंकि मैंने दिया था, मुझे पता है अच्छे से। तीन सौ सात नंबर जिसके आ गए थे वो इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई हो गए थे और मात्र दो हज़ार स्टूडेंट को ही क्वालिफाई किया गया था। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट थे इसलिए जो ये कट ऑफ कम गई है, यानी सबको ज़्यादा को पास किया गया था, ऐसा नहीं था। दो हज़ार स्टूडेंट को पास किया गया था इंटरव्यू के लिए, तो तीन सौ सात से जिनके ज़्यादा थे या तीन सौ सात थे उनका यहाँ पर चयन हो गया था। तो आप सोच सकते हो दोस्तों इस इस बार में आपको लगभग पंद्रह से जो पंद्रह नंबर है वो ज़्यादा यहाँ पर बता रहा हूँ। अब ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि पिछली बार दोस्तों ऐसा हुआ था कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे जिनके दोस्तों रिटर्न के अंदर लगभग मान के चलो दोस्तों दो सौ नब्बे नंबर भी थे, लेकिन फिजिकल डिस्क्वालीफाई हो गए थे। किसी के तीन सौ से ज़्यादा नंबर भी थे, वो डिस्क्वालीफाई हो गए थे। और कई स्टूडेंट ऐसे थे दोस्तों जिनके दो सौ बीस नंबर थे और फिजिकल के अंदर वो सौ नंबर लेकर आ गए थे और उनका चयन हो गया था। तो ऐसा नहीं है कि लगभग दो सौ अस्सी नंबर ही जो मैंने ऊपर बताए हैं ये जो आएंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा, कम भी आ सकते हैं, ढाई सौ पर भी सिलेक्शन हो सकता है। क्योंकि दोस्तों अगर आपके ढाई सौ आएंगे और आप आपका फिजिकल अच्छा है तो आपके साढ़े तीन सौ बन रहे हैं, तो यहाँ पर देखिएगा तीन सौ बीस से ज़्यादा बन रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो दोस्तों इसमें जो तीनों चीज़ें हैं वो यहाँ पर मायने रखती है। ज़रूरी नहीं है कि केवल रिटन एग्जाम ही आपका मायने रखेगा, क्योंकि अगर रिटन एग्जाम में आप तीन सौ नंबर लेकर आ रहे हो और आपका फिजिकली क्वालिफाई नहीं होगा तो क्या करोगे। फिजिकल में आपके कम नंबर आ गए, एक बंदा जो है पचास साठ नंबर लेकर आ रहा है और उसके लगभग ढाई सौ नंबर है, ठीक है, तो तीन सौ दस ही पहुंचा। एक नंबर एक बंदा है जिसके ढाई सौ नंबर है और वो लेकर आ रहा है यहाँ पर सौ, तो वो आपसे आगे निकल गया, ठीक है ना, अंक बराबर ये फिर भी आपसे आगे निकल गया। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, हालांकि थोड़ा रिटर्न अच्छा होना चाहिए तो चांसेस आपके हंड्रेड परसेंट हो जाते हैं आगे, ठीक है।
तो ये सारी जानकारी आप देख सकते हो यहाँ पर general S C S T की भी कट ऑफ वगैरह यहाँ पर आप देख लीजिएगा क्या आपको किस प्रकार से लेकर आना है इस बार। यहाँ तक दोस्तों फिजिकल तक बता रहा हूँ मैं, लेकिन मार्क्स जो मैंने ऊपर आपको बता दिए हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको पता ही होना चाहिए कि दो सौ नंबर का होगा और दो नंबर का एक प्रश्न होगा, ठीक है, और नेगेटिव मार्किंग भी इसके अंदर है। और फिजिकल जो है आगे जाके हट जाएगा इंटरव्यू में। और इस बार भी दोस्तों लगभग आप मान के चलो नौ सौ पोस्ट अपन मान के चलते हैं कि आठ सौ उनसठ और पचास लगभग बढ़ाई जा रही है, तो नौ सौ मान सकते हैं। तो लगभग अट्ठारह हज़ार बच्चों को यहाँ पर पास किया जाएगा, ठीक है। कितने बच्चों को, और चार हज़ार को इंटरव्यू कॉल होगा। पिछली बार दोस्तों कम वैकेंसी थी तो यहाँ पर लगभग दस हज़ार को पास किया गया था और इस बार अट्ठारह हज़ार को पास किया जाएगा। तो संभवतः दोस्तों फिजिकल की कट ऑफ तो और कम जाने वाली है। जो मैं कट ऑफ बताए बताई थी मैंने दो सौ अस्सी नंबर आपको, वो है दोस्तों फाइनल सिलेक्शन की, ठीक है ना, फाइनल सिलेक्शन की। और फिजिकल अगर आपको कॉल आ जाता है तो उसमें आप फिजिकल में अच्छा स्कोर करने के बाद भी जो है आपके चांसेस और ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। तो ये सारी रणनीति आप समझ चुके होंगे। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अब कहाँ से आपको पढ़ना है। तो मित्रों अब आपके पास में समय ज़्यादा नहीं है, तो आप कोई भी मोटी किताब मत खरीदिएगा। अगर आप पहले से पढ़ रहे हो, काफ़ी समय से तैयारी कर रहे हो, तो उनको पढ़ते रहिएगा। मैं नहीं कहूँगा कि उनको चेंज करके आप जो मैं बता रहा हूँ वो लेके आइएगा, ठीक नहीं है दोस्तों। अगर आप अभी से तैयारी करना चाहते हो और कम समय है आपके पास में, जॉब कर रहे हो, तो आप मोटी किताब मत लाइएगा। मैंने जो आपको किताबों का वीडियो बताया था वो जाके आप चेक कर लीजिए या टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर मैं आपको सेंड कर दूंगा दोस्तों, ठीक है। और इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि दोस्तों जो भी क्लास आएगी सबसे पहले आपके पास में नोटिफिकेशन उसका पहुँचेगा और कोई भी जानकारी है वो आपके पास में पहुँच जाएगी। कम स्टडी मटेरियल आपको रखना है, ये नहीं कि दोस्तों आपको जो है दस बीस किताबें एकत्रित करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पाँच सात किताबें भी अगर आपके पास में होगी अच्छी सी तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों, ये मैं दावे के साथ में आपको कह रहा हूँ, ठीक है। सभी टॉपिक को कवर कीजिएगा। सिलेबस जो है प्रिंट करवा के दोस्तों आपके स्टडी रूम के अंदर जहाँ पर भी आप हो पढ़ते हो वहाँ लगा लीजिएगा, क्योंकि जब तक आपके सामने सिलेबस नहीं होगा आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा दोस्तों कि क्या पढ़ रहे हो और क्या छूटा है, ठीक है। तो सिलेबस ज़रूर आप चिपका लीजिएगा, उसमें से सेलेक्ट करते रहिएगा मैंने क्या क्या चीज़ें पढ़ ली और क्या नहीं पढ़ी है, तो उनको एक बार आप देख लीजिएगा। इसके बाद में रोज़ाना दोस्तों आपको एक टेस्ट ज़रूर देना है। वो टेस्ट मैं आपको पाँच पंद्रह पर दोस्तों रोज़ाना शाम को क्लास ले रहा हूँ, तो वो आप में जी के और जी एस का टेस्ट है। उसके बाद मैं हिंदी का भी शुरू कर रहा हूँ, उसकी पी डी एफ भी मैं टेलीग्राम पर डाल देता हूँ, तो वो ज़रूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके लिए कुछ नहीं है, नोटिफिकेशन आ जाएगा, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा लीजिएगा या टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। और टेलीग्राम के बाद मैं व्हाट्सअप ग्रुप भी बना रहा हूँ जिसमें लगभग बहुत सारे स्टूडेंट जुड़ चुके हैं, तो उसमें भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। दोस्तों अगर आप राजस्थान एस आई के लिए फ्री ई बुक अगर डाउनलोड करना चाहते हो दोस्तों, तो यहाँ पर एक ओलाइव बोर्ड नाम से वेबसाइट है जो कि बहुत अच्छी है दोस्तों। ये अच्छी टेस्ट सीरीज भी आपको प्रोवाइड करवाती है, तो इस पर आपको विजिट करना है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और उसके बाद में आपको यहाँ पर एक पेज ओपन होगा जिसमें आप अपना ईमेल एड्रेस डाल सकते हो, कोई भी पासवर्ड आप क्रिएट कर सकते हो और एक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यहाँ पर आप डाल सकते हो जिस पर ओ टी पी आ सकता है, मैसेज आ सकता है, और वहाँ से आप रजिस्टर्ड कर सकते हो। उसके बाद में जैसे आप रजिस्टर्ड करोगे दोस्तों, यहाँ पर एक नया पेज आपके लिए ओपन होगा जिसमें आप जाओगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा राजस्थान जी के और हिंदी। यहाँ से आप जो है बुक डाउनलोड कर सकते हो, बहुत अच्छी बुक है, कम समय में आप तैयारी उसके लिए कर सकते हो। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाकर आप अपनी बुक को वहाँ से देख सकते हो।
और यहाँ पर देख सकते हो उस बुक के लिए यहाँ पर इस प्रकार से आपको लोगो मिलेगा, फ्री बुक राजस्थान सामान्य अध्ययन सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा के लिए, ठीक है। तो जाइए अभी डाउनलोड कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों आगे बात करें कि रोज़ाना आपको जो है कम से कम छः से आठ घंटा पढ़ना अनिवार्य है, ठीक है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि दोस्तों आपको पता है बड़ा एग्ज़ाम है, तो लगभग साढ़े चार से पाँच लाख स्टूडेंटों ने इसमें जो है अप्लाई किया है, विद्यार्थियों ने, तो लगभग छः से आठ घंटा कम से कम बता रहा हूँ। और ज़्यादा दोस्तों कुछ लोग कह रहे हैं कि पंद्रह घंटे पढ़ने से सिलेक्शन होता है या बीस घंटे, ऐसा कुछ नहीं है। छः से आठ घंटे पढ़ने से भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बस पढ़ने की आपको रणनीति बनानी चाहिए, कैसे पढ़ना है, कौन कौन सी चीज़ों को कैसे कवर करना है, ठीक है। और जो अलग अलग टॉपिक वाइज, जो सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन आएंगे वो आपको पता ही है। पिछला पेपर आप देख लीजिएगा, उसका जो है मैं आपको पेपर की पी डी एफ मैंने भेज दी है टेलीग्राम में, तो उसको आप देख लीजिएगा, वहाँ से पता चल जाएगा। और वैसे दोस्तों राजस्थान जीके के लगभग पच्चीस से छब्बीस प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे सबसे ज़्यादा, बाकी सब्जेक्ट के आठ दस आठ दस प्रश्न आपको मिलेंगे, ठीक है ना। यही औसत एवरेज रहेगा, हो सकता है एक दो प्रश्न ऊपर नीचे इस बार हो सकते हैं। तो ये आपको ये नहीं सोचना है कि मुझे इसे कम क्वेश्चन आ रहे हैं तो बिल्कुल नहीं पढ़ूँ इसको, ठीक है ना। सबको आप समान जो है समय दीजिएगा दोस्तों, ताकि सारे टॉपिक आपके कवर हो जाए। और एक बात और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, हिंदी और जीके दोनों पर आपको विशेष तौर से यहाँ पर ध्यान देना दोस्तों। ये नहीं कि भाई मैं तो केवल हिंदी के पीछे पड़ गया, ऐसा क्यों कह रहा हूँ दोस्तों मैं, क्योंकि पिछली बार कई स्टूडेंट ऐसे थे जिनके हिंदी में एक सौ नब्बे नंबर आ चुके थे, एक सौ नब्बे नंबर आप सोच सकते हो। और दोस्तों जो पेपर टू था जीके और जीएस का, उसमें केवल सत्तर नंबर ही आए थे। तो आप सोच सकते हो लगभग दोस्तों उसके दो सौ साठ नंबर बन गए थे, फिर भी वो फेल हो गया था, ठीक है। और कट ऑफ गई थी दो सौ एक पर फिजिकल के लिए, फिर भी फेल हो गया था। गुरुजी ऐसा क्यों? क्योंकि दोस्तों बहत्तर नंबर चाहिए भाई दो सौ में से, तो यहाँ पर दो नंबर कम रह गए थे, इसी वजह से वो फेल हो गया था। और कई स्टूडेंट ऐसे थे जिनके जीके में अच्छे आए थे लेकिन हिंदी में नहीं आए थे। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि किसी भी एक सब्जेक्ट को दोस्तों आप लेके मत बैठिएगा कि मेरा ये सिलेक्शन करवा देगा, ऐसा नहीं है। दोनों को आप समय दीजिएगा, दोनों को अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। दोनों ही जो सब्जेक्ट हैं, दोनों ही जीके और हिंदी आपका सिलेक्शन करवाएंगे। हाँ, ऐसा हो सकता है कि आपकी हिंदी अगर अच्छी है तो जीके से आपके दस बीस नंबर उसमें ज़्यादा आ सकते हैं, या आपके जीके अच्छी है तो हिंदी से ज़्यादा आ सकते हैं, ऐसा बिल्कुल हो सकता है। लेकिन ये भी नहीं होना चाहिए कि बिल्कुल मैंने जो है एक सब्जेक्ट को छोड़ ही दिया है या कभी कभार उसको पढ़ता हूँ, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये सारी रणनीति मैंने आपको बता दी है और क्लासेस शुरू हो चुकी है आपकी पाँच पंद्रह पर रोज़ाना, तो उसे आप ज्वाइन कर लीजिएगा। और पिछली बार मैंने एग्ज़ाम दिया था, अच्छे से नंबरों से मैंने पास किया था इस एग्ज़ाम को, तो वो अनुभव में भी आपको बताऊंगा और जल्दी ही आपके लिए पूरा स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है ना। तो आशा करता हूँ आज की ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो दोस्त पहली बार यहाँ पर देख रहा है, क्योंकि ये समर्पित है दोस्तों Rajasthan S I constable, Rajasthan police constable, ठीक है ना, सभी को ये जो चैनल है सभी स्टूडेंट को समर्पित है जो तैयारी कर रहे हैं। Thank you दोस्तों, फिलहाल के लिए धन्यवाद।